आज 16 मार्च है और बिहार से एक नई ट्रेन यूपी के रास्ते चलाई जाएगी और इस वीडियो अपडेट में हम बात करेंगे इस ट्रेन के अपडेट के बारे में, टाइमिंग के बारे में और साथ ही रूट के बारे में। इस वीडियो को शुरू करते हैं उससे पहले हमारे चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो कर लें सब्सक्राइब। तो चलिए आज का हमारा लेटेस्ट वीडियो अपडेट है बिहार को एक नई ट्रेन के बारे में। दरअसल बिहार के यात्रियों को एक नई ट्रेन का सौगात मिल चुका है। यह ट्रेन 05193 के साथ बिहार के छपरा रेलवे स्टेशन से पनवेल के लिए चलाई जाएगी। वहीं दूसरी दिशा में पनवेल से यह ट्रेन 05194 के साथ छपरा के लिए चलेगी। दोनों ही दिशाओं में यह ट्रेन का संचालन किया जाएगा, लेकिन बिहार के छपरा रेलवे स्टेशन से 16 मार्च को यह ट्रेन चलेगी। वहीं यह ट्रेन पनवेल से 17 मार्च को चलाई जाएगी। इस रूट पर इस स्पेशल ट्रेन के संचालन को हरी झंडी मिलने के बाद यह ट्रेन का क्या रहेगा टाइम टेबल, आइए बात करते हैं। यह ट्रेन आज तीन बजकर बीस मिनट पर शाम में प्रस्थान करेगी और यहां से खुलने के बाद यह train Ballia, Ghazipur city, Varanasi, Banaras, Prayagraj, Satna junction होते हुए कटनी, जबलपुर, इटारसी, भुसावल, नासिक रोड, कल्याण के रास्ते यह ट्रेन पनवेल पहुंचेगी। 1674 किलोमीटर का सफ़र तय करके यह ट्रेन दूसरे दिन 9 बजे रात में पनवेल पहुंच जाएगी। अब ट्रेन के डिटेल्स की बात करें तो इस ट्रेन में जनरल के छह कोच के साथ साथ स्लीपर के नौ कोच लगे रहेंगे। वहीं एसी फर्स्ट टायर के दो कोच, एसी सेकंड टायर के तीन कोच के साथ साथ थर्ड टायर कोच का भी सुविधा देखने को मिलेगा। ऐसे में अगर आप इस ट्रेन से यात्रा करने जा रहे हैं तो हमने आपको पूरा डिटेल बता दिया है। यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं और इस वीडियो को शेयर करें नई ट्रेनों के अपडेट के लिए।